सुपर बहुत ही जबरदस्त बना है फ्रेंट्स हमारा और ग्यानो सीजनिक यह रेखिए सिर्फ 2 मिनिट में तयार हुआ है और कितना फ्रेश कलर आप दोनों का देख रहे हैं कितना जबरदस्त लग रहा है तो इसी तरह से आप लोग भी बनाईए आप लोग भी ट्राइ करि आशा करते हैं आप सब स्वस्त होंगेम मस्थ होंगे और बढ़ियां रस्पी आप् सब के लिए आज हम बनाने जा रहे हैं आप सब के लिए दो बहुत ही ét थे ये जो हम जेते हैं बबाघार में खरीदेक ते तो बहुत महीं मिलतीBU बहुत कोस्क्री मिलती है आज मैं आपको घर पर बताऊंगे कितनी आसानी से हम बनाएंगे और गानो और चिली फ्लेट्स आपके लिए बहुत ही जबर्दस चीज लेके आए हैं आप देख रहे होंगे कि कुछ पतियां एक लेक में रखी है इसको अजवाइन कहते हैं यहाठ जवाइन के पतियां हैं अजवाइन हमारे लिए फाहधे मंध होती है कहा जाता है कि सो ब्यमारीों की एक दवा होती है यह अजवाइन की पतियां तो यह बहुत ही आसानी से नरस्री में मिल जाती है Perform org 30 रुपे में इसकी पत्ति भी इस तरह से लगा लेंगे अगर תब्चति में तो यह एसे पौढ़ा निकलाएगा और यह बहुत ही जबर्दस्त होता है तो मैंने आपको अर्गानो बेरा होता है इसकी पकोडी भी बहुत अच्छी तो इन पत्यों से आप फ्रेश और्गानो बना कर रख सकती हैं यह बहुत ही आसानी से नर्सरी में मिल जाता है मैं तो यही कहूंगी कि इसको जरूर लगाईए और घर में अगर हम बनाएंगे तो यह बहुत ही कम बजट में बन जाएगा क्योंकि आप जब लाएंगे उसको पत्या इसके इतनी कस्क फैलती हैं कि आपने जरह से लगाए तो यह पूरे गंले में हो जाती है मिट्टी में लगाएंगे तो पूरी मिट्टी को यह बहुत सारी इसकी ब्रांचिस हो जाती है ठीक है तो चलिए आज हम बनाते हैं यही और घ्रानो आप सब के लिए और बत मैंने पाणी से धोल लिया है और फिर मैंने इसको कपड़े से पोश लिया ठीक है अब हम इस तरह से इसकी पत्तियों को तोड़ लेंगे ठीक है गैस पर मैंने एक तवा चड़ा दिया है इतनी अच्छी खुश्बू आ रही है ना अजवाइन की जबरदस्त करेंगे की इसारी पतीयों को तोड़ लेंगे इदिखिंए मैंने पत्तियों को तोड़ लिया है ऑप इन पत्तियों को फृप येस तरह से रख देंगे धिक है है Indie को प्रतियों को पिलकुल लो फृप चीज़ों करेंगे आज देखिए कितनी जबरदस चीज बनती है जो आप मार्केट से खरीदते हैं उसको आप धर में बहुत आसानी से बना सकते हैं सिर्फ इसका एक पौधा नर्सरी से लाईए और इसको लगाईए और इसके फायदे उठाईए यह बहुत सारी बिमारियों में भी न अजवाइन जो होता है न बहुत ही सुपर है कहा जाता है कि सौ बिमारियों की एक दवा है यह जवाइन की पत्तिया है न तो हम इसको कर ले पत्तियां हलकी हलकी सी रोस्ट होना शुरू हो गई है प्रेंट्स देखिए इन पत्तियों का हलका हलका सा रंग बदल रहा है यह देखिए है ना और पत्तियां भी हमारी रोस्ट होना शुरू हो गई है बस इसी दरह से हम इसको उलट पलट कर बिल्कुल रोस्ट कर लेंगे देखिए पत्तियों का कलर हमारा चेंज होने लगा है और हमारी पत्तियां हलकी हलकी सी रोस्ट होने लग गई है देख रहे हैं आप लोग इसमें फरक आप लोगों को दिख रहा होगा यह देखिए कि पत्तियां हमारी कितनी बढ़िया सी रोस्ट हो रही है न हमने कितनी सारी पत्या जो है ना बखुल करारी से हो जाएंगी ठीके अभी हम इनको अच्छे-से- और कर लेंगे रोस्ट एक वैसे तो हमारी जुब रोस्ट हो चुकी तो अब हम इसकी गैस बंद कर देंगे क्योंकि तो हमारा गरम है ना तवे की हीट से हमारी पत्निया और अच्छे से रोस्ट हो जाएंगी गैस की फ्लेम हमने आफ कर दी है इसको बस उलटते पलटते रहिएगा फ्रेंस उसके बाद मैं दिखा रही हूँ कि कैसे हम बनाएंगे और ग्यानों यह देखिए कि सारी पत्निया हमारी रोस्ट हो चुकी है बहुत ही बढ़िया सी यह देखिया आवाज सुभाई पढ़ेगी ने आप लोगों को अब हम इसको प्रेट में निकाल ले रहे हैं यह देखिए और ग्यानों हमारा रेडी हो चुका है अब इस तरह से हम इसको हाथों से क्रेश कर देंगे यह देखिए प्रेंट्स यह देखिए कि और ग्यानों हमारा रेडी हो चुका है देखिए बस इसी तरह से बनाना है अब मैं आपको बजार वाला दिखाती हूं निकाल कर एक यह देखिए फ्रेंट्स और यह हमने जो बनाया है अभी आप देख रहे होंगे कि दोनों का कलर थोड़ा सा चेंज है यह हमारा फ्रेश है और यह हमारा पुराना है ठीक है तो अभी अगर हम इसको भी रख देंगे ना तो थोड़े टाइम के बार इसका जो कलर है ना सेम ही हो जाएगा ठीक है तो देखिए कितनी आसान यह रेस्पी है जो मैंने आप से शेयर करी है इसमें हम थोड़ा सा सौल टाल दे रहे है यह देखिए और इसको इस तरह से हम मिक्स कर देंगे यह देखिए बिलकुल मार्केट वाला और ग्यानो हमारा रेडी हो चुका है दे बहुत ही अच्छा बहुत ही सुपर रहे हैं तो आप देख रहे हैं कि दोनों में कितना फर्क है और खुश्बू भी चो हमने बनाई है उसमें जबर्दस आ रहे हैं तो देखिए फ्रेश चीज फ्रेशी होती है तो अब आप इतने पैसे मत अपने वेस्ट करिए बजार मे और गानु को मत खरी दिये मैं तो सिर्फ आपको यही राया दूंगी कि नसरी जाईए और नसरी से इसका एक्प्लाइंट लाइए कि आपको जब भी इसको बनाना हो आप इसे फटा-फट बना सकते हैं और यह बहुत ही फायदेमंद है ठीक है तो चलिए चलते हैं अपनी दूसरी रेस्पी की और चली हम जो बनाते है तरफ अपनी एक और रश्पी यह हमारे दूसरी रश्पी है यह देखिय सeshwahा किया हमारे जो लाल मैं मार्केट जाती हूँ या मॉल जाती हूँ तो लोगों को देखती हूँ कि लोग चिली फ्लेक्स वगयरा खरीद रहे होते हैं तो हम घर में कितनी आसानी से बना सकते हैं और बहुत ही कम लागत लगती है बजार में तो यह बहुत कॉस्टले मिलते हैं तो आज मैं आपको बताऊंगे कि हम चिली फ्लेक्स घर में कैसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं ठीके फ्रिंट्स यह देखिए मैंने सुखी लालमेच ले लिए इनकी जो डंठल है वो मैं इस तरह से तोल लूँगी सारे डंठले में तोल लूए रही हूँ इस यह देखिए हमने जो लालमेच ना इनकी डंठी हटा दी है ठीके और मैंने इसको एक घंटे के लिए दूप में भी रख दिया था गैस पे मैंने कड़ाई चड़ा दी है ठीके और गैस को कर दिया है कभी कोई भी चीज जब हम रोस्ट करते है न तो कड़ाई को हमेशा पहले गरम कर लेते हैं तो पहले हमने कड़ाई को हलका सा गरम कर लिया है और हमें इसको बहुत हलका सा रोस्ट करना है तो सिर्फ हम 2-3 मिनट इसको रोस्ट करेंगे ने देखिए इसको हम अग्रा चला पिव देखें को यह करा रही है बस हम इसको लिगा खराबा todo गराई जायेगा है आपको पता है कि हम बनाने हैं वोखो बनाते लोगों को य सब इनändig नहीं होता है बनाई हैँफिड नहीं होता है वोख सबस्क्राइब लेके और बाइछ घर में यूद्य प्रणव's मोद्ध सबसार तरस्ता आएगा कलर बहुत अच्छा आएगा इसमें कोई कैमिकल वेगरा भी हम यूज नहीं करेंगे तो इसलिए आप हमेशा जादा से जादा चीज़े घर में बनाने की कोशिश करें और यह सब बहुत ही आसान है मिंटों में बनती है कि देखें आवाज सुन रहे हैं तो यह घृत है जो हमारी सुख लाल मिरच है यह रोस्ट हो छुकि है यह मोने नौरमली लाल वाली सुखी मिरच ली है गränस की खोर और मर्श दुख और सुखी मिर्च को करेंगे प्लेटमे इसको करेंगे ठंडा फिर में आपको बता की कि चिलीफिक्स कैसे बनाएंगे प्रेंड सूखी लाल मिर्चो को निकाला था और लाल मिर्चों हमारी ठंडी हो चुकी है अब तक इसकोमकर MOR稍ंड। अब मिक्सी के जाल में डाल दिया लेकस, हमारी ठवैपनी स्वाल चिली-सस एन्टीएव है अब मरमटने कीकिति रिखेंगे बहुत हलके से चलाना है एक से दो बार ठीक है और ये दर्दरी सी हो जाएगी क्योंकि अगर जादा चला देगे ना तो फिर ये मिर्ची का पौडर बन जाएगा तो हम चिली फ्लेक्स बनाना है तो हमको इसी तरह से इसको पीस लेना देखिए कितनी जबरदस्त मार्केट से बढ़ी बढ़ी चिली फ्लेक्स हमारे रेडी हो गई है तो इसको जरू बनायेगा जरू टराइट करियेगा तो देखा आपनी आसाली से कितनी बढ़ी नीटी तए तयार हो गई हैं तो इसी तरह से आप भी बनाए और इसका यूज कीजिए बहुत ही जबरदस्त बनी है हमारे चिली फ्लेक्ष आप चाहे इसको पीजा में यूज़ करिए नाश्टे में यूज तर्टर लॕ्वार व चाहीं यह हम इसको बहुत सारी अपनी रेस्पी में यूजheen studio में यूज देखा आपनी कितनी आसाली